Hello guys, it's me SOURAV MANNA, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम प्रोसेस बताने वाले हैं JSSC JE वालों के लिए कैसे फॉर्म फिलअप करना है, क्या-क्या डिटेल्स डालना है, वो भी करेक्ट डिटेल्स डालना है। और लास्ट तक मैं आपको बताऊंगा कि payment तक पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है, सही करेक्ट और डिटेल्स वगैरह डालना है। डालने के बाद आ, कब आपको payment करना है, फिर उसके बाद फ़ोटोज़ वगैरह कब upload करना है, है ना, सब कुछ इस वीडियो के माध्यम से शेयर करने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ये प्रोसेस बहुत ही ईजी है। सबसे पहले ये वीडियो को देख लीजिएगा, देखने के बाद ही आप फॉर्म फिलअप कीजिएगा। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको JSSC search करना है क्रोम में, ठीक है। JSSC J मैंने सर्च कर लिया है। जब आप JSSC search करोगे तो वहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, होम झारखंड स्टाफ सिलेक्शन और एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई, ठीक है। तो एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई में आप क्लिक कर दीजिएगा। तो जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा application form for JDLCCE, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो JDLCC में यहाँ पे अप्लाई now का ऑप्शन दिख रहा है एक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा, you are been directed to an external website, okay पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जब आप इस पर क्लिक करोगे, ठीक है, तो जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कुछ डिटेल्स वगैरह, जैसे रजिस्ट्रेशन कमेंसमेंट डेट कब है, लास्ट डेट कब है, payment वगैरह लास्ट डेट कब है, अपलोडिंग फ़ोटो एंड फिर आपका सिग्नेचर्स वगैरह कब आपको देना है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है last date for uploading photo, signature and taking print out of the filled application form, जो कि तेरह मार्च तक लास्ट डेट है, ठीक है ना। फिर आपको लास्ट डेट मिलेगा एडिट वगैरह करने के लिए, फिर से मौका मिलेगा, वो भी सोलह मार्च को, ठीक है ना। तो यहाँ पे एग्जामिनेशन फीस भी बता दिया गया है कि जनरल वालों के लिए hundred rupees, general E W S B C one B C two वालों के लिए hundred rupees, S T S C वालों के लिए फिफ्टी रुपीज़ और P W D Jharkhand candidates वालों के लिए नो फी, ठीक है। यहाँ पे सारा कुछ दिया हुआ है। तो क्या कीजिएगा, जब आप ऊपर तरफ जाओगे यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन का एक ब्लिंक कर रहा है, ठीक है, तो इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो जब आप इस पर आप क्लिक करोगे तो बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये सब आपको फिल करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे आपसे पूछेगा are you an Indian citizen, तो यहाँ पे आपको येस पे क्लिक करना है, आप इंडियन से बिलोंग करते हो तो। तो फिर इसके बाद आपसे पूछा जाएगा are you local residential of Jharkhand, आप झारखंड के निवासी हो। आपके पास अगर आप झारखंड से बिलोंग करते हो तो आपके पास झारखंड का रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है, येस या तो नो। तो यहाँ पे आपको येस पे क्लिक करना होगा, ठीक है। इसका मतलब ये है कि सिर्फ और सिर्फ झारखंड के स्टूडेंट्स ही भर पाएंगे। अगर कोई भी स्टूडेंट, अगर आपका आपके पास अगर झारखंड का लोकल रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट है तो आप आराम से फॉर्म फिलअप कर पाओगे, ठीक है। अगर आपके पास लोकल रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट नहीं है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, क्योंकि इसमें बोल दिया गया है local residential certificate is must, okay.
उसके बाद पूछा जाएगा आपसे select your district of local resident, मतलब आपसे पूछा जाएगा आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो, है ना। फॉर एग्जांपल मैं ईस्ट सिंहभूम से बिलोंग करता हूँ तो मैं ईस्ट सिंहभूम दे दूंगा, ठीक है। इसके बाद पूछा जाएगा certificate number of your local residential of Jharkhand, ठीक है। जब आप आपके पास तो सर्टिफिकेट तो होगा लोकल रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, वहाँ पे आप ऊपर तरफ देखिएगा वहाँ पे एक सर्टिफिकेट नंबर लिखा रहेगा, ठीक है ना। वो सर्टिफिकेट नंबर आपको इसमें डालना होगा, ठीक है। तो वो सर्टिफिकेट नंबर ध्यान से देखिएगा, वहाँ पे सर्टिफिकेट लिखा लगा लिखा रहेगा सर्टिफिकेट नंबर, वो सर्टिफिकेट नंबर आपको इसमें डालना होगा, ठीक है। तो जब डाल दोगे, डालने के बाद यहाँ पे पूछेगा local residential certificate issuing authority, ठीक है। तो आप किससे बनवाए हो ये सर्टिफिकेट, लोकल रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट, वो आपको डालना है, ठीक है। तो अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो वहाँ पे लिखा रहेगा एसडीओ, मतलब सब डिवीजन ऑफिसर, है ना। मतलब वहाँ पे अगर एसडीओ का बना लिखा है तो वहाँ पे आपको एसडीओ में क्लिक करना है। अगर डीसी का बना हुआ है तो डीसी आपको क्लिक करना है। अगर सीओ मतलब सर्कल ऑफिसर से बना हुआ है तो सीओ में क्लिक करना होगा, ठीक है। आ, तो मेरा एसडीओ से बना हुआ अंचल पद अंचल पदाधिकारी करके लिखा रहेगा, तो ऊपर तरफ देख लीजिएगा। तो मेरे एसडीओ का बना हुआ तो मैं एसडीओ में क्लिक करता हूँ। अगर किसी का सीओ का बना है तो आप सीओ का दे सकते हो, अगर डीसी का बना हुआ तो डिस्ट्रिक्ट का दे सकते हो, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसमें पूछा जाता है date of issue of certificate of local resident, ये भी आपको ऊपर तरफ ही दिखेगा, मतलब डेट ऑफ इशू, ठीक है ना। आपने आ, कब बनवाया था, कब ये इशू करवाया था आपने, डेट ऑफ इशू, या तो ऊपर तरफ या तो नीचे तरफ देख लीजिएगा वो सर्टिफिकेट का, उसमें डेट ऑफ इशू लिखा रहेगा, ठीक है। इतना तो आप पढ़े लिखे हो, उतना आपको इंग्लिश आता है, सर्टिफिकेट में अच्छा से लिखा रहेगा डेट ऑफ इशू करके, ठीक है। जहाँ आपको दिख जाता है डेट ऑफ इशू, वहाँ पे डेट भी मेंशन रहेगा, महीना और ईयर सब कुछ मेंशन रहेगा, वो आपको डालना होगा, ठीक है। डालने के बाद यहाँ पे फिर पूछा जाएगा matriculation from affiliated school college institution situated with geographical area of Jharkhand state. आपने जो 10th complete किया, मैट्रिकुलेशन जो कंप्लीट किया है, चाहे वो सीबीएसई से क्यों ना हो, चाहे वो आईसीएसई क्यों से क्यों ना हो, चाहे वो जैक से क्यों ना हो, कम से कम वो स्कूल जो है वो झारखंड स्टेट के अंदर होना ज़रूरी है। तो अगर है तो येस कीजिएगा, नहीं तो नो कीजिएगा। अगर आपका स्कूल झारखंड स्टेट में बिलोंग करता है, कोई भी बोर्ड का, चाहे वो जैक क्यों ना हो, चाहे वो सीबीएसई क्यों ना हो, चाहे वो आईसीएसई क्यों ना हो, तो वो आप उस टाइम आपको येस में क्लिक करना, और अगर नहीं है तो नो कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा है knowledge of local custom language and surroundings of Jharkhand state. अगर आपको कुछ भी नॉलेज है लोकल कस्टम्स, लैंग्वेज या तो सराउंडिंग्स का, तो येस कर दीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा, ठीक है।
इसके बाद आपसे पूछा था रिजर्वेशन कैटेगरी, ठीक है। अगर आप जनरल से बिलोंग करते हो तो you are कीजिएगा, अगर ई डब्ल्यू एस मतलब इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हो तो आपको ई डब्ल्यू एस पे क्लिक करना होगा। इसके लिए आपको एक सर्टिफिकेट बनवाना होगा और वो सर्टिफिकेट का नाम है इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट, ठीक है। ये आप कहीं भी कैफ़े या तो प्रज्ञा केंद्र में जाओगे तो वो आपको ये बना देगा, ठीक है। बोलेगा मुझे ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनवाना है, इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट, वो आपका बना देगा, ठीक है ना। तो ये बनवा लीजिएगा। इसके बाद अगर बी सी वन या तो बी सी टू कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या तो सिलेक्ट कर दीजिएगा, या तो एस सी या तो एस टी से बिलोंग करते हैं तो सेलेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है। तो मैं जनरल से बिलोंग करता हूँ तो मैं जनरल में क्लिक कर दूंगा। उसके बाद पूछा था do you belong to primitive tribe, primitive tribe किस कास्ट में आता है, वो है एस टी। अगर आप एस टी कैटेगरी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और उसके साथ साथ आप पी टी मतलब प्रिमिटिव ट्राइब से बिलोंग करते हो तो येस कीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा, ठीक है। तो अगर आप येस में आते हो तो यहाँ पे आपसे ऑप्शन पूछा जाएगा प्रिमिटिव ट्राइब का, है ना। तो यहाँ पे एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे जब मैं एस टी में क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे do you belong to primitive tribe yes. जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा कि क्या क्या है, असुर है, बिरहोर है, बिरजिया है, कोरबा है, सबर है, मल पहाड़िया है, परहैया है, सौरिया पहाड़िया है, ये सब ऑप्शन दिया रहेगा। तो अगर आप ये सब में से अगर आप बिलोंग करते हो तो आप दे सकते हो, अगर आप प्रिमिटिव ट्राइब से बिलोंग करते हो तो, अगर नहीं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, देने का कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप ई डब्ल्यू एस या तो बी सी वन या तो बी सी टू कैटेगरी से बिलोंग करते हो, ठीक है ना, तो यहाँ पर भी सेम चीज़ यहाँ पर पूछा जा रहा है, E B C one, B C two, S T, S C, caste certificate, E W S certificate number. मतलब अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते तो मैंने जो आपको बताया था इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट जो बनता है उसमें आपका जो सर्टिफिकेट बन के आएगा वो सर्टिफिकेट में एक सर्टिफिकेशन नंबर मेंशन रहेगा, वो सर्टिफिकेट नंबर आपको डालना होगा, ठीक है। अगर आपका इनकम सर्टिफिकेट, अगर आपका इनकम जो है वो आठ लाख से कम है तो ई डब्ल्यू एस का बनेगा, और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनने के बाद ही तब फॉर्म फिलअप कीजिएगा, ठीक है। इस मतलब ई डब्ल्यू एस आपने अब ई डब्ल्यू एस बनाया नहीं और आपने फॉर्म फिलअप कर दिया, ऐसे नहीं। अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग कर रहे हो, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो तभी जाकर टिक कीजिएगा और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट का नंबर डालिएगा, ठीक है। और अगर आप E B B C one, B C two या तो एस टी या तो एस सी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आपके पास तो कैटेगरी सर्टिफिकेट होगा ही, तो वो कैटेगरी सर्टिफिकेट में आपका एक सर्टिफिकेशन नंबर रहेगा, वो सर्टिफिकेशन नंबर यहाँ पे आपको दिखना लिखना होगा। आप लोग अंग्रेजी बहुत अच्छे से जानते हो, आपको मिल ही जाएगा, ठीक है ना। इसके बाद आपसे सर्टिफिकेट का इशूइंग अथॉरिटी, मतलब किससे बनवाए हो, एस डी ओ या तो डी सी या तो सी ओ, जैसे एल आर सी मैंने लोकल रेजिडेंशियल का जैसे बनाया बताया मैंने, वैसे इसका भी सेम प्रोसेस है। अगर आपने एस डी ओ से बनाया तो एस डी ओ में क्लिक कीजिएगा, नहीं तो डी सी नहीं तो सी ओ से, ठीक है। उसके बाद आपसे सर्टिफिकेट डेट ऑफ इशू, उसमें भी लिखा रहेगा डेट ऑफ इशू कब आपने बनाया था, है ना, वो आपको नीचे तरफ दिखेगा, दिखेगा नीचे का लेफ्ट साइड में आपको दिखेगा सर्टिफिकेट का, तो वो आपको डालना होगा, ठीक है।
उसके बाद आप अगर आप पी डब्ल्यू डी से बिलोंग करते हो तो येस नहीं तो नो कर दीजिएगा। बाकी अगर प्रोसेस तो आपको पता ही होगा, पी डब्ल्यू डी अगर येस है तो P W D certificate number भी देना होगा, ओके। और अगर आप पी डब्ल्यू डी से बिलोंग करते हो, अगर येस में क्लिक करते हो तो यहाँ से आपसे पूछा जाएगा वी आई डी डी मतलब डेफ डेफिशिएंसी वाला, पी सी सी पी है ना, और वी आई हो गया, ऑस्टियम मल्टी डिसऑर्डर, ये सब में आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। अगर नहीं हो तो नो पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। करने के बाद यहाँ से पूछेगा are you an ex service man, अगर येस है तो एक्सपीरियंस इन डिफेंस ये सब दे दीजिएगा, सर्टिफिकेट नंबर ये सब दे दीजिएगा, अगर नहीं है तो नो कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा do you claim reservation under sports quota, अगर आप स्पोर्ट्स कोटा से अगर रिजर्वेशन लेना चाहते हो तो येस कीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा। बाकी आपको तो पता ही होगा सर्टिफिकेट नंबर, कौन सा स्पोर्ट्स टाइप है आपका, ये सब डाल दीजिएगा अगर येस है तो, ठीक है। फिर इसके बाद आपसे नेम ऑफ द एप्लीकेंट नाम अपना दे दीजिएगा, जैसे आपका मैट्रिकुलेशन में दिया हुआ है, ठीक है ना। उसके बाद जेंडर डाल दीजिएगा, मोबाइल और ईमेल आईडी जो है आपको करेक्ट ईमेल आईडी और करेक्ट मोबाइल नंबर दीजिएगा, क्योंकि मान लीजिए अगर आप बाई चांस आईडी और पासवर्ड भूल जाते हो तो आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर पे आपके पास आईडी और पासवर्ड पहुंच जाएगा, आप वहां से आप डिलीट भी नहीं कर पाओगे। अगर आप भूल जाते हो तो वहाँ का वहाँ से आप मतलब खोज भी सकते हो कि मेरा आईडी और पासवर्ड क्या है, ठीक है। तो ये सब कर लीजिएगा। करने के बाद आपसे कैप्चा कोड डालने के लिए बोला जाएगा, वो कैप्चा कोड डाल दीजिएगा। डालने के बाद यहाँ पे सेव, सबमिट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा। तो जब आप सबमिट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे एक ऑप्शन आएगा मतलब नेक्स्ट प्रोसेस में जाने के लिए। सबसे पहले एक बार आप सब कुछ पहले से अच्छा से एक बार चेक कर लीजिएगा आपने सब कुछ सही भरा है कि नहीं। बाई चांस अगर कुछ गलती हो जाता है तो फिर से आप उसको तो करेक्ट कर पाओगे। तो दो बार आपको बोला जाएगा कि आप एक बार अच्छा से चेक कर लीजिए, उसके बाद आपको सेकंड प्रोसेस में जाने के लिए बोला जाएगा, ठीक है। तो जब आप फुल्ली कंप्लीट कर लोगे पहला प्रोसेस, उसके बाद क्या होगा, आपके पास आईडी और पासवर्ड आ जाएगा, ठीक है, जो कि आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी या तो रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर पे या तो आपके स्क्रीन में ही दिखा देगा, ठीक है। तो जब आप वो आपको दिखा देगा, उसके नीचे आपको लॉगिन करने के लिए बोल दिया जाएगा, ठीक है। तो आपको लॉगिन कैसे करना है मैं आपको दिखा दूँ। जब आप लॉगिन करोगे तो जब आप लॉगिन करोगे तो उस टाइम आपको आईडी और पासवर्ड डालना होगा। जैसे मैंने एक फर्स्ट प्रोसेस मैंने कर लिया है तो मेरे को एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड मिल चुका था, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाल दिया। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे आपसे कैप्चा कोड मांगा जाएगा, तो मैंने कैप्चा कोड मैंने डाल दिया अब, ठीक है। कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ पे मेरे को लॉगिन करने के लिए बोला जाएगा। तब जब मैं यहाँ पे लॉगिन करता हूँ तो यहाँ पे ना बहुत कुछ ऑप्शन आपको डालने के लिए बोला जाएगा, बट मैंने डाल दिया सब कुछ, है ना। तो मैं दिखा देता हूँ कि आपसे क्या क्या पूछा जाएगा, ठीक है।
देखिए यहाँ पे कैंडिडेट डिटेल तो सब कुछ यहाँ पे पहले से भर चुका है यहाँ पे, ठीक है ना, सब कुछ यहाँ भर चुका मेरा। अब यहाँ पे ना मेरे से पूछा जाएगा फादर्स नेम, मदर्स नेम, ये सब डाल दीजिएगा। फिर आपसे पूछा जाएगा आर you married और नॉट, नॉट, तो येस ये तो येस कर दीजिएगा, नहीं तो नो कर दीजिएगा, ठीक है। ये सब मैंडेटरी है, वहाँ पे एस्ट्रिक मार्क करके दिया रहेगा, ये सब मैंडेटरी, मैंडेटरी आपको भरना होगा, ठीक है। उसके बाद आपसे आधार कार्ड नंबर मांगा जाएगा, तो आपको आधार कार्ड नंबर देना है। फिर आपसे पूछा जाएगा identity, identification mark of the candidate, मतलब मान लीजिएगा आपके हाथ पैर में कोई भी बॉडी पार्ट में अगर कोई भी खरोच हो या तो मोल, डार्क मोल हो या तो वो कुछ भी हो, तो आपको मेंशन करना होगा, वो दोनों में आपको मेंशन करना होगा, ठीक है। वन और टू करके मेंशन रहेगा, वो आपको डालना होगा, ठीक है। डालने के बाद अब यहाँ से आपसे पूछा है कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, तो आप अपना एड्रेस दे दीजिएगा, वो तो आपको पता ही होगा कैसे करना होगा। उसके बाद आपसे एजुकेशन Qualification पूछा जाएगा, आपने कहाँ से 10th किया है, तो मैंने स्कूल का नाम, बोर्ड, यूनिवर्सिटी डाल दिया है, पासिंग ईयर, परसेंटेज सब कुछ डाल दिया मैंने, साइंस डाल दिया है। और जहाँ से आपने डिप्लोमा या तो बीटेक किया है, तो बीटेक या तो डिप्लोमा अगर किया हो तो वहाँ कॉलेज का नाम दे दीजिएगा, किस बोर्ड से आपने किया है। एक चीज़ याद रखिएगा, आप जो बोर्ड यूनिवर्सिटी नाम लिख रहे हो ना, वो फुल फुल लिखिएगा, ठीक है ना, शॉर्ट फॉर्म में मत लिखिएगा, ठीक है, कि बहुत सारे ऐसे हो सकता है ना कि प्रॉब्लम होगा, ठीक है ना। तो ये सब डाल दीजिएगा। डालने के बाद पासिंग ईयर हुआ, परसेंटेज हुआ, ये सब डाल दीजिएगा, सब्जेक्ट डाल दीजिएगा, ठीक है। डालने के बाद और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अगर आपने डिप्लोमा कंप्लीट किया है तो परसेंटेज जो है वो आपको ओवरऑल डालना होगा, ठीक है, ओवरऑल डाल दीजिएगा, ओके। इसके बाद आपसे ना यहाँ पे पोस्ट प्रेफरेंस पूछा जाएगा, आप किस पोस्ट में लेना चाहते हो। अगर आपका मैकेनिकल है तो वहाँ पे आपसे मैकेनिकल का दो पोस्ट रहेगा, वो दोनों में आपको क्लिक करना है। अगर आप इलेक्ट्रिकल से बिलोंग करते हैं तो इलेक्ट्रिकल से भी अलग से आपको पोस्ट रहेगा, एग्रीकल्चर का अपना अलग पोस्ट रहेगा, ठीक है ना। तो आपको सेलेक्ट करना होगा, ठीक है। करने का फिर आपसे यहाँ पे पूछा जाएगा प्रोसीड टू payment, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको प्रोसीड टू payment में क्लिक करता हूँ। तो जब मैं यहाँ पे प्रोसीड टू payment में जब मैं यहाँ क्लिक करने जा रहा हूँ तो यहाँ पे ना, यहाँ पे पूछा जाएगा submit to proceed payment, but उससे पहले एक चीज़ आपको जानना होगा, payment अभी आपका नहीं होगा। यहाँ पे लिखा हुआ है you are requested to pay your examination fee after 24 hours of submission of online application form. मतलब जब आपका फॉर्म फिलअप अभी हो जाएगा, फॉर्म फिलअप हो जाने के बाद आपको 24 घंटा बाद आपको फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन करके आपको payment करना है। payment करने के बाद आपसे बोला जाएगा फ़ोटो एंड सिग्नेचर upload करने के लिए, तो आप अपना फ़ोटो upload कर दीजिएगा और सिग्नेचर जो, सिग्नेचर जो है एक पेपर में साइन करके वो डाल दीजिएगा, ठीक है। वो डालने के बाद ही आपको बोला जाएगा एप्लीकेशन स्लिप डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। तो वो upload कर लीजिएगा। करने के बाद आपका एप्लीकेशन स्लिप बन के आएगा, वो एप्लीकेशन स्लिप को निकाल के उसका प्रिंट निकाल के आप अपना रख सकते हो, ठीक है। और डेट्स वगैरह तो मैंने आपको बता ही दिया एकदम स्टार्टिंग में ही कि कौन सा कब क्या लास्ट डेट है, है ना, सब कुछ मैंने बता दिया डेट्स के बारे में। और सर्टिफिकेट्स के बारे में मैंने आपको बता दिया, लोकल रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट अगर आप निकालोगे, खोल के जब आप सर्टिफिकेट निकालोगे ना, वहाँ पे डेट ऑफ इशू सर्टिफिकेट का जो डेट है वो मेंशन रहेगा और सर्टिफिकेट नंबर भी मेंशन रहेगा, ठीक है। और जहाँ से आपने बनवाया है, जैसे एसडीओ हुआ या तो सीईओ हो हुआ या तो डी डीसी हुआ, ये सब मैं अगर वो सब ऊपर में मेंशन रहता है तो वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। सेम है कास्ट सर्टिफिकेट में भी, कैटेगरी सर्टिफिकेट में भी, कैटेगरी सर्टिफिकेट में भी आपका सर्टिफिकेट नंबर मेंशन रहेगा और डेट ऑफ इशू मेंशन रहेगा, ठीक है। आप लोग अच्छे मतलब आप लोग पढ़े लिखे स्टूडेंट्स हो, आप लोग को तो आइडिया रहेगा क्या लिखा रहता है क्या नहीं लिखा रहता है, ठीक है। तो उम्मीद करता है आपका सारा डाउट क्लियर हो चुका। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो को अच्छा लगे वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.